हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे CLASS 10th का जो है सांख्यिकी और प्रायिकता, जिसमें आपका अध्याय एक होगा संचयी बारंबारता वक्र अथवा त्वरण। तो सबसे पहले हम लोग इसमें समझेंगे कि संचयी बारंबारता क्या होता है, फिर समझेंगे से अधिक और से कम बारंबारता क्या होता है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग समझते हैं संचयी बारंबारता क्या होता है। तो देखिए, मान लीजिए कि अगर दिया हुआ है चर राशि, मान लेते हैं कि यहाँ पर जो है चर या फिर वर्ग अंतराल दे दें। मान लीजिए ये जो है आपका वर्ग अंतराल है, वर्ग अंतराल कुछ मान लीजिए। फिर यहाँ क्या होगा, तो यहाँ जो है आपका बारंबारता होगा, तो यहाँ लिखिए बारंबारता। और इसके बाद क्या होगा, तो इसके बाद जो है संचयी बारंबारता, इसे पढ़ते हैं संचयी बारंबारता। तो सभी को जो है बारी बारी से समझते हैं कि संचयी बारंबारता क्या होता है, फिर जो है त्वरण कैसे बनाते हैं, वक्र, वक्र वक्र अथवा त्वरण इसी को कहा जाता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर वर्ग अंतराल जो है मान लीजिए जीरो से दस से बीस है, बीस से तीस है, तीस से चालीस है और चालीस से जो है पचास है, फिर पचास से साठ मान लीजिए और साठ से जो है सत्तर। और यहाँ जो है बारंबारता जैसा कि इसका पाँच है, ये छः है, ये सात है, ये आठ है और ये दो है और ये चार है। इसका सबसे पहले संचयी बारंबारता निकालना है, तो क्या करते हैं कि इसे जोड़ते हैं। तो इसमें तो कुछ जोड़ने वाला है नहीं, तो इसका संचयी बारंबारता पाँच ही हो जाएगा। फिर पाँच में क्या करना है, इस छः को ऐड करना है, तो पाँच प्लस छः हो जाएगा कितना, एलेवन हो जाएगा। और फिर अब क्या करना है, तो ऊपर से पाँच भी जोड़े, इसके बाद क्या जोड़ेंगे, छः जोड़ेंगे, इसके बाद क्या सेवन जोड़ेंगे, कुल मिला के कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। फिर इसमें पाँच तो जोड़ेंगे ही, छः जोड़ेंगे, सात जोड़ेंगे और आठ को जोड़ेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, five plus six plus seven plus eight और ये टू है तो टू जोड़िए, तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा। फिर यहाँ लिखेंगे five plus six plus seven plus eight plus two plus four, तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा। देखिए, इतना करने की जो है ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पाँच है तो पाँच लिखिए, पाँच में छः जोड़ दीजिए ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में सात जोड़ दीजिए अट्ठारह हो गया, अट्ठारह में आठ जोड़ दीजिए छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस में दो जोड़िएगा अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस में चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है हम लोग क्या निकाल सकते हैं, संचयी बारंबारता। अब देखिए, ये जो संचयी बारंबारता होता है, ये संचयी बारंबारता दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। एक को कहते हैं से कम संचयी बारंबारता, तो यहाँ लिख दीजिए से कम, से कम संचयी बारंबारता। और एक जो होता है से अधिक संचयी बारंबारता होता है। क्या होता है, से अधिक संचयी बारंबारता। तो यहाँ संचयी बारंबारता लिखेंगे। देखिए से कम होता है, ये जो आपका लिखा गया है ये से कम संचयी बारंबारता है, यानी पाँच ग्यारह अठारह, छब्बीस, अट्ठाईस और बत्तीस। ये कैसा हो गया, तो ये जो है से कम संचयी बारंबारता हो गया। जबकि से अधिक लिखेंगे तो बत्तीस को कहाँ लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे। इसके बाद क्या हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, इसके बाद छब्बीस हो जाएगा, इसके बाद अट्ठारह हो जाएगा, इसके बाद आपका ग्यारह हो जाएगा और इसके बाद ये पाँच हो जाएगा। तो ये आपका जो है से अधिक संचयी बारंबारता हो जाता है। तो थोड़ा सा आप समझते हैं कि जो कैसे जो है आलेख खींचते हैं। तो से कम और से अधिक संचयी बारंबारता के द्वारा जो वक्र खींचते हैं उसी को क्या कहते हैं, उसे जो है त्वरण कहते हैं। तो देखिए अब कैसे बनाते हैं। तो देखिए एक्सरसाइज आपका वन है, इसका जो है पहला क्वेश्चन कहता है किसी अस्पताल के पचपन मरीजों की आयु का संचयी बारंबारता बगल वक्र में अंकित है। देखिए बगल में अंकित है। अब निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दे। कह रहा है पहला क्वेश्चन है कि 30 वर्ष से कम आयु के मरीजों की संख्या कितनी है। तो यहाँ देखना है कि 30 वर्ष से कम आयु, तो देखिए आयु तो नीचे दिखाया गया जबकि ऊपर जो है मरीजों की संचयी बारंबारता दिखाई गई है। तो आपको पूछ रहा है कि 30 वर्ष से कम आयु के कितने मरीज हैं। तो देखिए ये 20 हो जाएगा और ये 30, तो 30 से कम देखना है तो 30 तो यहाँ है और इससे कम आयु की संख्या, तो ये आपका क्या दिखा रहा है, ये आपका दिखा रहा है आयु दिखा रहा है और इधर मरीज दिखा रहा है। तो आप मरीज के लिए किधर देखिएगा, इधर देखेंगे। जैसा कि यहाँ दस पे देखेंगे तो दस क्या हो गया, दस जो है आपका आयु हो गया और इसमें मरीज की संख्या कितना है तो पंद्रह है, यानी वाई अक्ष वाला जो है आपका मरीजों की संख्या हो जाएगा और एक्स अक्ष वाला जो है आयु हो जाएगा। तो, तो बीस वर्ष से कम, इससे कम देखेंगे तो यहाँ एक आपका सत्ताईस है, यहाँ यहाँ जो है आपका देखिए तो आपके जो मरीजों की संख्या होगा 30 से कम, ये कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे मरीजों की संख्या दिखाया गया है कितना है, 35 है। तो इसमें जो 30 वर्ष से कम आयु के मरीज की संख्या है वो कितनी है, तो वो आपका 35 हो जाएगा, यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कितने मरीजों की आयु 10 वर्ष से 20 वर्ष के बीच है, तो कितने मरीज की जो आयु है वो 10 से 20 के बीच है, तो कितना मरीज हो जाएगा। तो देखिए यहाँ जो है 20 वर्ष में कितना है, 27 है और 10 वर्ष में कितना है, 15 है। तो इसके बीच का पूछ रहा है तो 27 में से 15 को माइनस कर लेंगे तो 7 में से 5 जाएगा 2 और 2 में से 1 जाएगा 1 बचेगा, यानी कितने मरीज होंगे तो 12 मरीज होंगे। तो इसका दूसरा का जो आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन जो है कह रहा है किसी कारखाने के 50 कर्मचारियों का मासिक वेतन निम्नांकित त्वरण द्वारा दिखाया गया है। अब निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दे। पहला ए का पहला क्वेश्चन कहता है एक हज़ार रुपये से कम मासिक वेतन पाने वाले कितने कर्मचारी हैं, तो एक हज़ार से कम देखना है। तो देखिए नीचे दिखाया गया है मासिक वेतन और इधर दिखाया गया है कर्मचारियों की संख्या, तो कितना पूछ रहा है एक हज़ार से कम, तो एक हज़ार से कम कितने होंगे, तो ये जो है आपके पचास कर्मचारी होंगे, यानी आपका ए का जो पहला आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए छः सौ रुपये से आठ सौ रुपये के नीचे तक मासिक वेतन पाने वाले कितने कितने कर्मचारी हैं, यानी छः सौ से आठ सौ के बीच देखना है। तो देखिए ये छः सौ और ये आठ सौ, आठ सौ में कितना है, छियालीस है और छः सौ में सैंतीस है, यानी छियालीस और सैंतीस का अंतर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, इसके बीच कितने कर्मचारी होंगे वो मिल जाएगा। तो छियालीस में से सैंतीस को घटाइएगा तो कितना होगा, नौ होगा, यानी नौ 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 कर्मचारी ऐसे हैं जो आठ सौ से छः सौ के बीच जो है ये अपना मासिक वेतन पाते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, चार सौ रुपये से छः सौ रुपये के नीचे तक मासिक वेतन पाने वाले कितने कर्मचारी हैं। तो चार सौ से छः सौ, तो देखिए ये चार सौ, चार सौ में कितना है चौदह और छः सौ में कितना है सैंतीस, इस दोनों को माइनस कर लेंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। सात में से चार जाएगा तीन और तीन में से एक जाएगा दो, यानी कितने हो जाएंगे तो तेईस हो जाएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि बट, बटन की संचयी बारंबारता सारणी बनाइए। फिर बी का दूसरा कहता है बटन की संक्षिप्त बारंबारता सारणी बनाइए, यानी सबसे पहले जो है ये जो दिया गया है इससे हमें बटन सारणी बना लेना है। तो देखिए कैसे बनाते हैं, तो इसमें हमें क्या क्या चाहिए वो सारे चीज़ को पहले लिख लेते हैं। तो देखिए हमें क्या चाहिए, हमें जो है सबसे पहले तो यहाँ मासिक वेतन दिया तो सबसे पहले मासिक वेतन बनाएंगे। इसके बाद क्या बनाएंगे, इसके बाद जो है बारंबारता या संचयी बारंबारता, चूँकि यहाँ पे संचयी बारंबारता पूछा गया है तो ये भी ये जो दिया गया है ये क्या है, संचयी बारंबारता है। तो देखिए ये कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच है, तो यहाँ पे हमें कितने खाना बनाना होगा, तो यहाँ जो है हमें पाँच बनाना होगा। कितना बनाना होगा, पाँच। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं कि हम बना चुके हैं मासिक वेतन संचयी बारंबारता, ये जो है आपका पहला का आंसर हो जाएगा। और दूसरा में बारंबारता पूछ रहा है तो बारंबारता दिखा देंगे तो दूसरा हो जाएगा। पाँच खाना है तो यहाँ पाँच तक बना लीजिए, तो एक हो गया, ये हो गया आपका दो, ये हो गया तीन और ये हो गया चार और ये हो गया आपका पाँच। अब देखिए यहाँ जो है वर्ग अंतराल बनाइएगा तो यहाँ कहाँ से कहाँ है, देखिए जीरो से दो सौ है, फिर दो सौ से चार सौ, तो ऐसे करके वर्ग अंतराल बना लीजिए, जीरो से दो सौ, इसके बाद दो सौ से क्या हो जाएगा चार सौ, फिर क्या हो जाएगा चार सौ से छः सौ, और कहाँ तक जाना है तो एक हज़ार तक, ये हो जाएगा छः सौ से आठ सौ, इसके बाद आठ सौ से आठ सौ से क्या हो जाएगा एक हज़ार हो जाएगा। तो ये आपका जो है बन गया। इसके बाद जो है हमें क्या दिखाना था, संचयी बारंबारता। तो देखिए इसका संचयी बारंबारता कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, फिर चौदह हो जाएगा। तो यहाँ क्या लिखेंगे चार, और ये क्या हो जाएगा चौदह हो जाएगा। और फिर अगला क्या दिया है, अगला दिया हुआ है सैंतीस, और सैंतीस के बाद जो है छियालीस है, और छियालीस के बाद क्या है पचास है। अब इसके बाद हमें क्या चाहिए, तो इसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन में कहा था कि बारंबारता चाहिए। क्या चाहिए, बारंबारता। तो ये आपका दूसरा हो जाएगा। और इसमें हमें क्या चाहिए, बारंबारता। तो देखिए बारंबारता के लिए क्या करते हैं, ये तो चार होगा ही होगा, और अगला में से जो है पिछला को माइनस कर लेते हैं, यानी चौदह में से चार को घटा लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। और फिर सैंतीस में से जो है चौदह को घटा लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा। फिर जो है छियालीस में से सैंतीस को घटा लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका नाइन हो जाएगा। फिर जो है पचास में से छियालीस को घटा लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो ये आपका बारंबारता निकल गया। पहला में जैसा कि मासिक संचयी बारंबारता कह रहा था तो संचयी बारंबारता दिखा दिए, फिर इसी में जो है हमने क्या किया, बारंबारता को भी दिखा दिया। तो ये आपका दोनों क्वेश्चन जो है बन गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर क्वेश्चन, तीसरा क्या कहता है पहले इसे समझते हैं। तो देखिए तीसरा, तो देखिए यहाँ जो है तीसरा का पहला क्वेश्चन कहता है सीमित प्रतिष्ठानों के एक समूह द्वारा नियुक्त श्रमिकों की दैनिक मजदूरी निम्नलिखित है। तो कह रहा है उपयुक्त सारणी के आधार पर बारंबारता वक्र बनाइए। तो देखिए यहाँ पर जो है आपको दैनिक मजदूरी यानी जो आपका वर्ग अंतराल दे दिया है, इसके बाद क्या दिया है तो इसके बाद बारंबारता दे दिया है। अब हम क्या करेंगे, इससे जो है एक वक्र खींच लेंगे। तो देखिए कैसे खींचते हैं। तो देखिए जैसा कि हम लोग पहले समझे थे कि कोई भी वक्र बनाने के लिए सबसे पहले तो क्वेश्चन में ये दो चीज़ दिया हुआ है, इसके बाद हमें क्या निकालना होगा, तो हमें जो है संचयी बारंबारता निकालना होगा, तभी जो है हम वक्र बना पाएंगे, नहीं तो नहीं बना पाएंगे। तो जैसा कि देखिए यहाँ पर जो है दैनिक मजदूरी का अंतराल दिया है तीन से पाँच, इसके बाद जो दिया वो दिया आपका पाँच से सात, फिर क्या है तो सात से नौ है, फिर नौ से ग्यारह है, और फिर ग्यारह से जो है तेरह है, और तेरह से जो है पंद्रह है। तो ये हमने क्या किया, यहाँ जो है बारंबारता वर्ग अंतराल जो है खींच लिए हैं। तो इसे भी मिला दीजिए, क्या मिला देंगे। तो देखिए इसके बाद जो है बारंबारता दिया हुआ है, बारंबारता आपका सात है, फिर आपका दस है, फिर जो है तेईस है, फिर इक्यावन है, और इक्यावन के बाद छः है, और छः के बाद क्या है तीन है। तो इसके बाद हमें क्या निकालना होगा, तो संचयी बारंबारता। तो संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं, तो ये सात है तो सात, फिर सात में कितना जोड़ेंगे, दस को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सत्रह, सत्रह को तेईस में जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सात तीन दस का जीरो हासिल एक, तीन और एक कितना हो जाएगा चार, और चालीस को इक्यावन के साथ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा इक्यानवे, और इक्यानवे में छः को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा संतानवे, और संतानवे में तीन को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा। अब क्या करेंगे, तो अब जो है हमें क्या करना है, तोरण बनाना है। तो त्वरण के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ जो है एक एक्स अक्ष ले लेंगे और वाई अक्ष। तो इस प्रकार से जो है आप एक एक्स अक्ष बना ले, वाई अक्ष बना लिए। अब देखिए इसी प्रकार से जो है एक एक्स अक्ष खींच लेते हैं, इस प्रकार से यहाँ एक्स अक्ष खींच लिए, इसे कह दीजिए एक्स अक्ष और इसे कह दीजिए वाई अक्ष। अब हमें दिखाना क्या है, तो देखिए दो चीज़ ही आप दिखाइएगा, एक तो आप दिखाइएगा संचयी बारंबारता और एक क्या दिखाइएगा, तो एक दिखाइएगा आप दैनिक मजदूरी। तो देखिए नीचे में जो है लिख दीजिए दैनिक मजदूरी, क्या लिख दें, दैनिक मजदूरी।
दैनिक मजदूरी नीचे में हो गया और किस में दिखाया गया है तो रुपया में, तो यहाँ कर दीजिए रुपया। और इधर क्या दिखाना है तो इधर आपको दिखाना है संचयी बारंबारता, तो यहाँ लिख दीजिए, लिख दीजिए संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता। अब क्या करते हैं, अपने मन से जो है कुछ कुछ का अंतराल ले लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे जो है दैनिक मजदूरी का अंतराल दिया हुआ है, देखिए दिया हुआ है 3 से 5, तो यहाँ ले लीजिए कुछ अंतराल। यहाँ से मान लीजिए यहाँ तो 0 ही होगा, मान लेते हैं यहाँ आप, आप जो है स्केल से माप के लीजिएगा। तो अगर ये दूरी जो है यहाँ तक का 3 होगा तो यहाँ तक क्या होगा, तो इसे जो है 5 मान लीजिए, फिर इसे जो है 7 मान लीजिए, फिर इसे 9 मान लीजिए, इसे जो है 11 मान लीजिए और इसे 13 मान लीजिए और इसे 15। आप जो है अपनी स्केल की सहायता से इसे बनाइएगा ताकि करेक्ट बनेगा। अगर यहाँ से 3 ले रहे हैं तो फिर 2 बढ़ाइए, 2 बढ़ाइए, इस प्रकार से जो है 15 तक लीजिएगा। अब हमें क्या लेना है, तो अब लेना है संचयी बारंबारता। तो देखिए संचयी बारंबारता जो है काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा है। अगर हम यहाँ से जो है मान लीजिए 10-10 के अंतराल पर ले लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो मान लीजिए अगर हम 10 इतना को मानते हैं तो इतना ही ऊपर जाएंगे तो क्या मिलेगा, फिर 10 मिलेगा जो कि आपका 20 होगा। और यहाँ जाएंगे तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। फिर ये क्या हो जाएगा, 40 हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा, 50 हो जाएगा। और ये क्या है, तो ये जो है 60 हो जाएगा, ये आपका 70 हो जाएगा और ये आपका 80 हो जाएगा, ये 90 हो जाएगा। और मान लीजिए यहाँ पर जो है हम 100 को दिखा देते हैं, क्योंकि जगह जो है यहाँ कम है तो यहाँ हम 100 को दिखा देते हैं। अब हमें दिखाना क्या है कि वर्ग अंतराल दिखाना है। तो देखिए यहाँ 5 कितना लेंगे, 5, तो 5 से 7 यानी 5 पर हमें दिखाना होगा कितना, 7 दिखाना होगा। तो 5 पे कितना, ये 5 हो गया आपका, और 7 कहाँ होगा, करीब 10 से थोड़ा सा नीचे होगा। तो मान लीजिए कि यहाँ है तो यहाँ से इसे बढ़ाइए और यहाँ से इसे बढ़ाइए, तो इस बिंदु पे करीब ये कटेगा। तो इसका नियामक क्या हो जाएगा, तो पहले आप एक्स अक्ष को लिखिएगा, उसके बाद वाई अक्ष। तो वाई अक्ष कितना है, 7 है। इसके बाद क्या दिखाना है, तो देखिए यहाँ जो है हमें 7 पे कितना पे लेंगे, 5 पे नहीं 7 पे लीजिएगा। तो 7 पे कितना, 17 दिखाना है। तो देखिए 7 जो है तो यहाँ 7 लीजिएगा तो 17 कहाँ आएगा, करीब 20 से नीचे आएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, 17। इसे ऊपर बढ़ाइएगा और दोनों जिस बिंदु पे कटता है वही बिंदु क्या हो जाएगा, तो ये बिंदु जो है आपका सात कॉमा सत्रह हो जाएगा। देखिए एक्स अक्ष को पहले लिखे हैं और फिर वाई अक्ष को जो है बाद में लिखे हैं, तो ये 17 हो गया। फिर दिखाना है नौ कॉमा चालीस दिखाना है, तो 9 पर 40 लीजिए, तो ये आपका 9 हो जाएगा और 40 ये हो जाएगा, यानी इसे बढ़ाइएगा तो यहाँ आएगा और ये दोनों कहाँ कटेगा, यहाँ कटेगा। तो जिस बिंदु पे कटेगा यही बिंदु आपका क्या होगा, नौ कॉमा चालीस हो जाएगा। और नेक्स्ट क्या दिखाना है, तो नेक्स्ट दिखाना है ग्यारह पे इक्यानवे दिखाना है। क्या दिखाना है, ग्यारह पे इक्यानवे। तो देखिए ग्यारह पे इक्यानवे लीजिएगा तो ये आपका ग्यारह हो जाएगा और इक्यानवे कहाँ होगा, तो जस्ट इससे थोड़ा सा ऊपर होगा, यानी आपका बिंदु कौन सा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। और यहाँ से इसे मिला दीजिएगा तो ये ऐसे मिल जाएगा और जहाँ पे मिला यही बिंदु क्या हो जाएगा, तो यही बिंदु जो है ग्यारह कॉमा क्या हो जाएगा, इक्यानवे हो जाएगा। और नेक्स्ट क्या लेना है, नेक्स्ट लेना है तेरह कॉमा संतानवे। तो तेरह ये रहा और संतानवे कहाँ होगा, तो जस्ट सौ से थोड़ा सा ऊपर होगा, यानी ये दो बिंदु, दोनों बिंदु जो है यहाँ पे कटेगा और इसका नियामक हो जाएगा आपका तेरह कॉमा संतानवे हो जाएगा। और नेक्स्ट जो लीजिएगा वो आपका दिखाना है पंद्रह कॉमा एक सौ। तो पंद्रह तो आपका हंड्रेड तो यहाँ पे होगा, तो ये मान लीजिए आपका हंड्रेड है और यहाँ नीचे देखिएगा तो ये आपका पंद्रह है, तो इसे ऊपर बढ़ाते जाइएगा तो ये दोनों इस बिंदु पे कटेगा और जिस बिंदु पे कटेगा इसी का नाम क्या हो जाएगा, तो इसी का नाम जो है पंद्रह कॉमा हंड्रेड हो जाएगा। अब इसे क्या करेंगे, इसे जो है मिला देंगे। तो देखिए यहाँ से मिलाइएगा तो ये ऐसे मिलेगा और इसे मिला दीजिएगा इस प्रकार से, देखिए ऐसे मिला दिए हैं, फिर इसे सीधा करके मिला दीजिए, फिर ये ऐसे मिलेगा, फिर ये ऐसे मिलेगा। तो ये जो है आपका इस प्रकार से आलेख खींचा गया और यही चीज़ आपको कह रहा था खींचने के लिए। तो देखिए आलेख बन चुका है, यही खींचना था, आप लोग भी आसानी से खींच लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चार नंबर। ये क्वेश्चन जो है आपका तीन का पहला था, अब देखेंगे तीन का दूसरा। तो देखिए तीन का दूसरा, इसमें भी क्या करना है, इसमें भी जो है आपका त्वरण खींचना है। तो यहाँ पे आपका जो है इस प्रकार से वर्ग अंतराल और इसकी बारंबारता दे दी है, तो इस तरह से जो है इसे हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये आपका क्या हो जाएगा, अंक हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, जैसे कि विद्यार्थी की संख्या दिया। इसके बाद हमें वक्र निकालने के लिए क्या निकालना होगा, संचयी बारंबारता। तो यहाँ क्या लिखेंगे, अंक दिया तो अंक लिखेंगे और दूसरा जो दिया वो दिया विद्यार्थियों की संख्या, तो यहाँ लिखेंगे विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या हो गया। और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, तो यहाँ पे आपका संचयी बारंबारता, तो यहाँ बना लेंगे संचयी बारंबारता का। इसका जो वर्ग अंतराल दिया वो आपका है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस और चालीस से पचास और पचास से साठ। ये आपका वर्ग अंतराल है। और इसकी बारंबारता जो दी है उसे भी लिखेंगे। तो देखिए बारंबारता जो दिया वो आपका सेवन है, टेन है, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री है, फिफ्टी वन है, सिक्स है और सेवन है, कुछ इसी प्रकार है। तो देखिए यहाँ से संचयी बारंबारता निकालिएगा तो ये कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा तो सेवनटीन हो जाएगा। सेवनटीन में ट्वेंटी थ्री को जोड़ लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी हो जाएगा। फोर्टी में फिफ्टी वन को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी वन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी सेवन, और ये कितना हो जाएगा तो वन हंड्रेड हो जाएगा। तो देखिए ये जो है तीन का दूसरा क्वेश्चन है, ज़रा ध्यान से देखिएगा। तो देखिए ये तीन का पहला जैसा क्वेश्चन है, सेम ही क्वेश्चन है ना, एक ही जैसा है सारा कुछ, केवल चेंज क्या है तो वर्ग अंतराल जो है चेंज है। देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल चेंज है तो हम भी क्या करेंगे, यहाँ पर जो है दैनिक जो मजदूरी लिखे हैं यहाँ पे अंक को क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। तो देखिए जैसा कि बनाते हैं सेम उसी प्रकार से बनेगा। तो सबसे पहले इसमें भी क्या लेना होगा, तो इसमें भी जो है हमें क्या करना होगा, एक एक्स अक्ष और एक वाई अक्ष को खींच लेते हैं। तो देखिए एक बनाते हैं एक्स अक्ष, ये आपका क्या हो गया, ये आपका वाई अक्ष हो गया, और यहाँ ले लीजिए एक्स अक्ष, तो ये आपका एक्स अक्ष हो गया, ये आपका वाई अक्ष हो गया। अब हमें दिखाना कहाँ तक है, तो सौ तक दिखाना है। तो अंक को कहाँ रखेंगे, अंक को नीचे रखिए, अंक नीचे हो गया। इसके बाद हमें क्या दिखाना है, और दिखाना है आपका संचयी बारंबारता, यानी विद्यार्थियों की संख्या जो संचयी बारंबारता में दिया वो दिखाना है, तो इधर लिखेंगे। अब यहाँ से जो है दस दस का अंतराल बना लीजिए। मान लीजिए ये आपका दस है, ये क्या हो जाएगा बीस हो जाएगा, और ये आपका तीस हो जाएगा, ये चालीस हो जाएगा, ये पचास और ये साठ हो जाएगा, ये सत्तर हो जाएगा, ये अस्सी, और फिर इसे और आगे बढ़ा दीजिए तो ये आपका हो जाएगा नब्बे, और ये कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा। और ऊपर कितना तक ले जाना है, तो ऊपर भी सौ तक ले जाना है। तो मान लीजिए इसमें बीस बीस करके लीजिए तो थोड़ा कम पड़ेगा, तो ये आपका क्या हो गया बीस हो गया, ये आपका चालीस हो जाएगा, ये आपका साठ हो जाएगा, ये अस्सी हो जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा, तो ये जो है आपका वन हंड्रेड हो जाएगा। अब हमें जो पहला दिखाना है वो क्या दिखाना है, दस कॉमा सात लेंगे। कितना लेंगे, दस कॉमा सात। तो देखिए जैसा कि यहाँ पे जो है आप वर्ग अंतराल लीजिएगा तो दस और संचयी बारंबारता कितना लेंगे सात, तो यहाँ कितना दिखाएंगे दस कॉमा सात, यानी ये जो है आपका कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, और सात पे लेंगे तो कहाँ लगभग यहाँ मैच करेगा, तो ये बिंदु आपका क्या हो जाएगा, पहले एक्स अक्ष लिखिए दस कॉमा सात हो जाएगा, और दूसरा जो बिंदु है वो बीस कॉमा सत्रह है, तो बीस कॉमा सत्रह लीजिएगा तो जस्ट बीस से बीस से जो है थोड़ा सा कम होगा, तो मान लीजिए सत्रह यहाँ पे होगा, तो ये बिंदु आपका क्या हो जाएगा, तो ये जो है आपका बीस कॉमा सत्रह हो जाएगा। और नेक्स्ट जो बिंदु होगा वो तीस कॉमा चालीस होगा। तो तीस तो आपका ये रहा और चालीस कहाँ है, तो चालीस जो है आपका ये रहा। तो इसे आगे बढ़ाइए और इसे आगे बढ़ाइए, ये दोनों जिस बिंदु पे कट गया यही बिंदु क्या हो गया, तो ये जो है तीस कॉमा चालीस हो गया। और अगला जो बिंदु है वो आपका है चालीस से चालीस और इक्यानवे, कितना है चालीस इक्यानवे, तो चालीस ये हो जाएगा, इक्यानवे लगभग जो है एक सौ के पास हो जाएगा। तो इसे मान लीजिए, तो इसे आगे बढ़ाइएगा तो ये दोनों जिस बिंदु पे कटेगा इसी बिंदु पे कटेगा, तो ये दोनों कहाँ कटा, इस बिंदु पे कटा, तो इसका नियामक क्या हो गया, तो इसका नियामक हो गया चालीस कॉमा इक्यानवे। और जो अगला बिंदु दिखाना है वो पचास कॉमा संतानवे, तो पचास आपका ये हो जाएगा, तो इसे आगे बढ़ाइए तो बढ़ाइएगा तो यहाँ आएगा, और संतानवे करीब इसके पास होगा तो यहाँ दिखा दीजिए। तो ये जो है आपका कितना हो जाएगा फिफ्टी कॉमा कितना हो जाएगा संतानवे। और नेक्स्ट जो है वो साठ कॉमा हंड्रेड, तो साठ आपका ये हो जाएगा, साठ को ऊपर ले जाइए और हंड्रेड जो है लगभग थोड़ा सा ऊपर है तो यहाँ रखिए हंड्रेड, तो ये आपका हंड्रेड हो जाएगा, यानी ये कितना हो गया साठ कॉमा जो है वन हंड्रेड हो गया। इस प्रकार से जो है आसानी से बना सकते हैं। फिर इसे ये आपका जीरो होगा, यहाँ से इसे मिला दीजिए, जैसे जैसे डॉटेड है वैसे वैसे आप क्या कर सकते हैं इसे मिला दीजिए। देखिए मिला दिए, ये जो है आपका क्वेश्चन बन गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखिए चौथा क्वेश्चन कहता है कि तीस दुकान दुकानों का वार्षिक लाभ निम्न वितरण में दर्शाया गया है। जैसा कि लाभ दे दिया, दुकानों की संख्या दे दिया, तो इससे जो है कह रहा है आपको क्या वक्र त्वरण बनाने के लिए, और क्या कहता है लाभ वितरण दर्शाया गया है। तो इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि इसके इसके लिए दोनों प्रकार का त्वरण खींचे, इन वक्रों के छेदन बिंदु का भुज एक्स अक्ष क्या होगा। तो यहाँ जो है आपको दोनों प्रकार का जो है त्वरण खींचना है, यानी से अधिक और से कम भी खींचना है। तो देखिए जो दिया सबसे पहले उसे क्या कीजिए, उसका जो है हम से कम और से अधिक निकाल लेते हैं। तो तो देखिए यहाँ जो क्वेश्चन दिया पाँच से अधिक और फिर है दस से अधिक, तो पाँच से अधिक हम कितना बना सकते हैं, पाँच से दस, और फिर दस से जो है पंद्रह, पंद्रह से बीस, इस तरह से बना लिए हैं। इसके बाद क्या बारंबारता निकालना है, तो देखिए यहाँ जो है तीस दिया, यहाँ क्या दिया तीस, तो इस दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो कितने का है, तो दो का है, तो इसकी बारंबारता कितनी हो गई, दो हो गई। फिर सोलह में से अट्ठाईस को घटा लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और इसी प्रकार से जो है ये कितना हो जाएगा, तो इसकी जो नेक्स्ट बारंबारता होगी वो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और फिर घटाइएगा तो कितना हो जाएगा चार, और फिर घटाइएगा तो कितना तीन, और फिर चार हो जाएगा, फिर तीन हो जाएगा। इस तरह से क्या निकल गया, तो इस तरह से जो है हमें बारंबारता निकल गया। और से कम संचयी बारंबारता निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका दो है तो दो हो जाएगा, और ये बारह में दो को जोड़ दीजिएगा तो चौदह हो जाएगा, और चौदह में दो को जोड़ दीजिएगा तो सोलह हो जाएगा, सोलह में चार को जोड़ देंगे तो बीस हो जाएगा, और बीस में तीन को जोड़ देंगे तो तेईस हो जाएगा, और तेईस में चार को तो सत्ताईस हो जाएगा, और सत्ताईस में चार को तीन को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। और से अधिक निकालना है तो ये ऊपर नीचे से लिख दीजिएगा तो हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, ये आपका तेईस हो जाएगा, और ये आपका कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, और फिर ये जो है आपका कितना हो जाएगा, तो ये जो है आपका बीस है तो ये कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और फिर ये हो जाएगा आपका चौदह, और ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इसका आप ग्राफ खींचना है तो देखिए कैसे ग्राफ खींचते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमें कम लेना है, क्या लेना है, से कम लेना है, तो इसके लिए कैसे ग्राफ खींचेंगे देखिए। तो इसका त्वरण खींचने के लिए जो है से कम के लिए जब खींचेंगे तो यहाँ से लेंगे उच्च वैल्यू और क्या लेंगे, ये लेंगे से कम संचयी बारंबारता, और से अधिक के लिए खींचेंगे तो यहाँ से लेंगे कम वैल्यू और से अधिक यानी ये लेंगे संचयी बारंबारता। तो देखिए खींचते हैं। तो देखिए इस प्रकार से जो है आप एक्स अक्ष इसे मान लीजिए और इसे क्या मान लीजिए, वाई अक्ष मान लीजिए। अब हमें हाईएस्ट बिंदु जो लेना है वो लाभ का कितना लेना है, तो लाभ का लेना है चालीस तक। तो यहाँ आपका क्या होगा, शून्य होगा। अगर मान लीजिए यहाँ तक हम दस मानते हैं तो फिर इतना ही दूरी ये क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, फिर इतना ही दूरी ये क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और फिर ये कितना हो जाएगा, चालीस, और ये कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। चूँकि हमें चालीस तक ही लेना है और चूँकि अंतर जो है इसका पाँच पाँच का है तो ये आपका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और इसके बीच क्या होगा, पंद्रह होगा, और ये बीस है तो इसके बीच क्या होगा, पच्चीस, पच्चीस होगा, और ये तीस है तो इसके बीच क्या होगा, पैंतीस, और ये चालीस है तो इसके बीच क्या हो जाएगा, पैंतालीस, और ये पचास है तो यहाँ क्या हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, क्योंकि हमें चालीस तक ही लेना है। तो देखिए नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्या दिखाएंगे, तो नेक्स्ट हमें दिखाना है संचयी बारंबारता। तो संचयी बारंबारता जो हाईएस्ट है वो तीस तक है, तो हम यदि पाँच पाँच का ले लेंगे तो कोई कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए यहाँ से यहाँ दूरी जो है पाँच ले लिए हैं, क्या ले लिए हैं, पाँच, तो इतना ही दूरी आगे यहाँ कितना होगा, तो दस होगा, और ये कितना होगा, पंद्रह, और ये हो जाएगा आपका बीस, और ये हो जाएगा पच्चीस, और ये क्या हो जाएगा, तो तीस हो जाएगा। अब देखिए हमें दिखाना क्या है, तो सबसे पहले हम दिखाएंगे से कम के लिए। तो से कम के लिए जो है अधिक संचय, अधिक जो है बारंबारता लेना है और जो है से कम संचयी बारंबारता लेना है। तो देखिए इसमें क्या दिखाएंगे, तो देखिए इसका जो है बारह बारंबारता आपका दस हो जाएगा और संचयी बारंबारता दो दिखाएंगे। फिर इसी प्रकार से पंद्रह और चौदह को दिखाएंगे, फिर बीस और सोलह को दिखाएंगे, पच्चीस और बीस को, तीस और तेईस को, पैंतीस और सत्ताईस को, फिर चालीस और तीस को। तो देखिए दर्शाते हैं। तो सबसे पहले जो हमें दिखाना है वो कितना, दस और दो को दिखाना है। कितना को दिखाना है, दस और दो को दिखाएंगे। तो दिखाइए दस और दो।
तो देखिए पहला जो होगा वो हमें दिखाना है, इधर क्या है तो इधर जो है आपका लाभ है, क्या है लाभ, और इधर क्या है तो इधर आपका क्या है संचयी बारंबारता। तो यहाँ लिख दीजिए संचयी बारंबारता। तो सबसे पहले 10 क्या दिखाना है 10, तो 10 यहाँ पे है और से कम संचयी बारंबारता 2 है, तो 2 करीब यहाँ पे आएगा। तो मान लीजिए ये बिंदु जो है आपका क्या हो गया, तो ये हो गया आपका दस कॉमा दो। नेक्स्ट बिंदु है जो पंद्रह कॉमा चौदह दिखाना है, तो ये आपका 15 हो गया और 14 करीब इसके पास होगा और ये दोनों जो है इस बिंदु पे कटेगा, तो इसका नियामक क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका पंद्रह कॉमा चौदह। नेक्स्ट बिंदु बिंदु जो दिखाना है वो बीस कॉमा सोलह, तो ये आपका बीस हो जाएगा, सोलह जस्ट इससे एक ऊपर हो जाएगा, तो यहाँ मान लीजिए हो जाएगा। आप जो है स्केल की सहायता से सीधा सीधा करके मिलाइएगा, तो ये आपका जो हो गया वो कितना हो गया बीस कॉमा सोलह हो गया। नेक्स्ट बिंदु है जो पच्चीस कॉमा बीस है, तो ये आपका पच्चीस हो जाएगा और बीस जो है ये बिंदु हो जाएगा, तो दोनों इस बिंदु पे कटेगा, तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस कॉमा बीस। और नेक्स्ट बिंदु जो है वो तीस कॉमा तेईस है, तो देखिए तीस जो है आपका ये है और तेईस करीब जो है यहाँ पे होगा, तो इसे मिला दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीस कॉमा तेईस। तो देखिए तीस कॉमा तेईस हो गया। इसके बाद हमें क्या दिखाना है पैंतीस कॉमा सत्ताईस, तो ये आपका पैंतीस हो जाएगा और सत्ताईस जो है करीब तीस के जो है थोड़ा सा नीचे होगा, तो यहाँ मान लीजिए, और यहाँ आपका जो है ये बिंदु हो जाएगा, कितना हो जाएगा तो पैंतीस कॉमा जो है सत्ताईस हो जाएगा। फिर इसके बाद जो है हमें दिखाना है चालीस कॉमा तीस, तो ये क्या हो जाएगा चालीस है और ये क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा। ये दोनों जिस बिंदु पे कटेगा इस बिंदु का नाम हो जाएगा चालीस कॉमा तीस। अब हमें क्या दिखाना है, तो अब दिखाना है से अधिक के लिए, तो ये किसका हो गया, तो ये जो है से कम के लिए हुआ, जबकि अब हमें क्या दिखाना है से अधिक के लिए। तो इसे मैच कर दीजिए इस प्रकार से, इस प्रकार से इसे मिला दीजिए। तो देखिए जैसे जैसे बिंदु था वैसे वैसे जो है इसे मिला दिए हैं। और ये किसका वक्र है, तो ये है आपका से कम के लिए, किसके लिए है, से कम के लिए है, तो से कम के लिए दिखा दिए। तो देखिए अब जो अब जो हमें दिखाना है वो किसके लिए, तो से अधिक के लिए। तो यहाँ से अधिक के लिए जो है कम वाला लेंगे और बारंबारता संचयी बारंबारता जो है ये लेंगे थर्टी वाला, यानी पाँच के साथ किसे दिखाएंगे तो तीस को दिखाएंगे। तो देखिए कैसे दिखाते हैं, तो यहाँ जो है ये आपका क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा पाँच और संचयी बारंबारता कितनी हो जाएगी, से अधिक बारंबारता।
तो ये जो है आपका तीस हो जाएगा, यानी इसे बढ़ाइएगा तो कहाँ कटेगा, तो इस बिंदु पे कटेगा। तो ये बिंदु का नाम क्या हो गया, तो इस बिंदु का नाम हो जाएगा आपका पाँच कौमा तीस हो जाएगा। और जो दूसरा बिंदु है वो आपका दस कौमा सत्ताईस हो जाएगा। तो दस ये हुआ और सत्ताईस कहाँ हो जाएगा, तो सत्ताईस यहाँ पे हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका दस कौमा सत्ताईस। तो यहाँ लिख दीजिए दस कौमा सत्ताईस। और तीसरा बिंदु जो होगा वो पंद्रह कौमा तेईस हो जाएगा। तो पंद्रह ये रहा और तेईस यहाँ पे दोनों कटेगा। तो ये इस बिंदु का नाम क्या हो गया, तो इस बिंदु का नाम हो गया पंद्रह कौमा तेईस। और जो नेक्स्ट बिंदु होगा वो बीस कौमा कितना हो जाएगा, तो बीस कौमा जो है वो आपका बीस हो जाएगा। तो बीस कौमा बीस यहाँ पे आएगा। तो ये बिंदु आपका क्या हो गया, बीस कौमा जो है बीस हो जाएगा। और नेक्स्ट बिंदु जो होगा वो पच्चीस कौमा कितना हो जाएगा, तो पच्चीस कौमा जो है सोलह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पच्चीस कौमा सोलह। तो ये कटेगा कहाँ, तो ये जो है करीब आपका पच्चीस कौमा सोलह यहाँ है, तो यहाँ पे कट जाएगा, यहाँ पे ये कट जाएगा। तो इसका नियामक क्या हो जाएगा, तो ये जो है आपका पच्चीस कौमा का सोलह हो जाएगा। और नेक्स्ट जो होगा वो आपका कितना होगा, तीस कौमा चौदह। तो तीस कौमा चौदह तो यहाँ पे है, तो चौदह को यहाँ बढ़ाइए तो इस बिंदु पे आकर के ये कटेगा और इसका नियामक हो जाएगा तीस कौमा चौदह। और अगला बिंदु जो होगा वो आपका कितना हो जाएगा, तो वो जो है आपका पैंतीस कौमा दो हो जाएगा। तो पैंतीस कौमा दो कहाँ कटेगा, तो यहाँ कटेगा, तो इसका नियामक हो जाएगा पैंतीस कौमा दो। अब क्या कीजिए, इसे जो है मिला दीजिए। तो इसे मिलाइएगा तो जैसे जैसे बिंदु है वैसे मिलाइएगा, तो यहाँ भी मिलाइए जैसे जैसे बिंदु है, इस प्रकार से जो है ये मिल जाएगा। और ये किसके लिए है, तो ये से अधिक के लिए है, तो इधर लिख दीजिए से अधिक, से अधिक। अब ये जो है किस बिंदु पे काटा एक दूसरे को, तो देखिए ये जो कह रहा है, ये कह रहा है कि छेदक बिंदु का भुज अक्ष ज्ञात करने के लिए, क्या ज्ञात करने के लिए, छेदक, छेदक बिंदु का भुज अक्ष, भुज अक्ष यानी कहने का मतलब एक्स अक्ष पूछ रहा है। तो देखिए ये दोनों कटा कहाँ, तो यहाँ पे कटा। अगर आप जो है स्केल की सहायता से बनाइएगा तो बिल्कुल सही होगा। तो ये करीब कटेगा कितना पे, तो ये जो है आपका करीब कटता है सत्रह दशमलव पाँच पे कटेगा। कितना पे कटेगा, सत्रह दशमलव पाँच पे। तो चूंकि ये जो है किसी माप के माप करके जो है नहीं बनाया गया है, नहीं तो आप जब माप करके बनाइएगा तो ये कितना पे कटेगा, तो ये कटेगा सत्रह दशमलव पाँच पे। और ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका बन जाएगा, सेम इसी प्रकार से बनेगा। तो आप लोग जो है जब भी इसे बनाइएगा तो स्केल की सहायता से बनाइएगा। तो ये जो है आपका इस चैप्टर का पूरे वीडियो था। तो ये चैप्टर ख़त्म हो गया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तो आज के लिए इतना ही।